हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपका Indian Navy Tradesman Mate का जो है पेपर समाप्त हो चुका है सभी रीजन का। अब सभी के मन में सवाल चल रहा है कि हमारी कट ऑफ क्या जाने वाली है, हमारे कितने नंबर आए कि हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नाम आ जाए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में हमें क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, रिजल्ट हमारा कब आएगा, मेडिकल हमारा कब होगा और कैसे होगा। दोस्तों, Indian Navy Tradesman Mate से रिलेटेड जो भी मन में आपके सवाल चल रहा है सभी का जवाब आपको यहीं पर मिल जाएगा अगर आप ये वीडियो एंड तक देख लेते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आपको यहाँ पर Indian Navy Tradesman Mate से रिलेटेड जो भी अपडेट हो सभी का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास शेयर जरूर कर देना जिसने भी Indian Navy Tradesman Mate का पेपर दिया है। तो पहले बात कर लेते हैं आपके कैटेगरी वाइज कितने नंबर हो कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नाम आ जाए। दोस्तों, अगर आप जनरल कैटेगरी में, जनरल कैटेगरी में छिहत्तर से लेकर अठहत्तर नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो रेडी रखें अपने डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट इकट्ठा करके आप रख लें, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए वो मैं आपको यहीं पर आगे बताऊंगा। अगर आपके इतने नंबर आ रहे हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूं तो ये समझ लीजिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपका नाम आ गया। ओबीसी कैंडिडेट के लिए तिहत्तर से लेकर पिचहत्तर, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए सत्तर से बहत्तर, एससी कैंडिडेट अगर आप है तो छियासठ से लेकर अड़सठ, एसटी के लिए बासठ से पैंसठ, अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो साठ से लेकर तिरसठ, पीडब्ल्यूडी के लिए पैंसठ से लेकर सड़सठ, अगर आप पीडब्ल्यूडी ओएस सब कैटेगरी से है तो अड़सठ से इकहत्तर, वीएच कैटेगरी के लिए बासठ से छियासठ और एचएच कैटेगरी के लिए इकसठ से लेकर चौंसठ। दोस्तों, अगर आपके इतने नंबर हैं तो हंड्रेड परसेंट आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नाम आने वाला है। क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए सभी बातें मैं आपको यहीं पर बताऊंगा। वीडियो अच्छी लग रही है तो फटाफट से लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें EXAM 4U चैनल को। अब बात कर लेते हैं आपके डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट की। दोस्तों, आप जनरल कैटेगरी में हो, एससी में हो, एसटी में हो, ओबीसी, कोई भी आपकी कैटेगरी है, सभी के लिए डॉक्यूमेंट आपके रिक्वायर्ड हैं। टेंथ की मार्कशीट आपकी मांगी हुई है तो आप टेंथ की मार्कशीट जरूर लेकर जाएं। आईटीआई का सर्टिफिकेट आपका मांगा हुआ है वो लेकर आपको जाना है। कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं कि अगर हम सर्टिफिकेट नहीं लेकर जाते क्या हमारे पैसे चल जाएंगे? दोस्तों, सर्टिफिकेट है यानी डॉक्यूमेंट है तो नौकरी है, डॉक्यूमेंट नहीं है तो नौकरी भी नहीं है। किसी के पैसे नहीं चलेंगे। कभी आप ये सोचे कि पैसे चल जाएं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। कास्ट सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है, जाति प्रमाण पत्र आपका मांगा हुआ है और जाति प्रमाण पत्र भी दोस्तों आपका सेंटर का होना चाहिए। कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं कि हम जो है जनरल कैटेगरी से, क्या हमें कास्ट सर्टिफिकेट लेकर जाना है? दोस्तों, जनरल कैटेगरी के लिए कोई कास्ट सर्टिफिकेट नहीं होता, तो आप ये टेंशन फ्री हो जाए। आईडी प्रूफ में आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, driving licence, voter ID, passport, इनमें से जो भी आईडी आपके पास है वो लेकर आपको जानी है। अगर आपके पास केवल आधार कार्ड है तो आप आधार कार्ड ही लेकर जाएं। कुछ बोल रहे हैं कि हमारे पास पासपोर्ट नहीं है। दोस्तों, अगर पासपोर्ट नहीं है तो कोई बात नहीं, आपके पास अगर आधार कार्ड है तो आधार कार्ड से ही आपका काम चल जाएगा और कोई आईडी की आपको ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। डोमिसाइल आपको लेकर जाना है, मूल निवास प्रमाण पत्र आपका मांगा हुआ है तो उसको लेकर आप जरूर जाएं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आपके सिलेक्शन प्रोसेस की।
Indian Navy Tradesman Mate में सिलेक्शन प्रोसेस आपका किस प्रकार है, तो आपका ऑनलाइन एग्जाम था, कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जाम, वो सभी का हो चुका है। ऑनलाइन एग्जाम का भी आपका रिजल्ट आना बाकी है। जो बच्चे रिजल्ट में पास होंगे उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाएगा और जिसका भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पास हो जाएंगे, पास होंगे जो भी बच्चे, उनका कराया जाएगा मेडिकल। मेडिकल जो है काफ़ी ईजी होगा आपका, टेंशन फ्री रहे, काफ़ी ईजी आपका मेडिकल होगा। गवर्नमेंट हॉस्पिटल का आपका मान्य है तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में करा के आपका अपना जो परफॉर्मा है उसे स्टैंप लगवा के डॉक्टर के साइन करा कर आप उसमें जमा कर सकते हैं। वो बाकी आपको डिटेल में बाद में दूंगा जब भी आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात आएगी, किस प्रकार से आपका क्राइटेरिया मेजरमेंट है, कुछ मैं आपको बता देता हूँ। जैसे दोस्तों आपका जो है एल्बो जो है पंद्रह डिग्री से बाहर नहीं निकलनी चाहिए आपकी कोनी। आपकी जो आई साइट है सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए। अगर आपको चश्मा भी लगा है तो सिक्स बाई ट्वेल्व आपका मांगा हुआ है, इतना चल जाएगा। आपकी जो घुटने हैं वो ज़्यादा मिले हुए नहीं होनी चाहिए। मिनिमम वेट आपका पचास किलोग्राम होना चाहिए, इससे कम आपका नहीं चलेगा। यानी इस तरह से सभी क्राइटेरिया जो है वो आपका मांगा हुआ है। काफ़ी ईजी आपका मेडिकल होने जा रहा है, तो आप टेंशन फ्री रहें। अब बात कर लेते हैं सबसे रिजल्ट की। रिजल्ट आपका कब आएगा? वीडियो अच्छी लग रही है तो फटाफट से लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। EXAM 4U चैनल को बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना ताकि आपको यहाँ पर जो भी अपडेट हो सभी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। रिजल्ट आएगा दोस्तों आपका 25 अगस्त में बताया जा रहा है। इससे पहले आपका रिजल्ट नहीं आएगा, हो सकता है 26 में आ जाए या 24 में आ जाए, यानी इससे पहले आपका रिजल्ट नहीं आएगा। तो 25 के आसपास आपका रिजल्ट आएगा, उससे 15 दिन के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट हो जाएगा। और जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा दोस्तों, उसके 10 दिन बाद से आपका मेडिकल कराना स्टार्ट हो जाएगा। यानी अब आपका जो सितंबर है उसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और आपका मेडिकल कराए जाने के चांसेस बन रहे हैं। और आपकी जो ज्वाइनिंग होगी वो अक्टूबर में होगी, इससे पहले आपकी ज्वाइनिंग नहीं होगी। तो टेंशन फ्री रहे आप, हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन होगा। जो मैंने आपको कट ऑफ बताई, अगर आपके इतने मार्क्स हैं तो डॉक्यूमेंट्स अपने रेडी रखें। डॉक्यूमेंट मैंने बता दी, कट ऑफ मैंने बता दी, डेट मैंने आपको बता दी, रिजल्ट की आपकी क्या रहने वाली है। यानी Indian Navy Tradesman Mate से रिलेटेड जो भी सवाल थे सभी का जवाब मैंने आपको दे दिया है। कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं टैटू के बारे में। टैटू दोस्तों आपका चल जाएगा, अगर आपको टैटू बना है तो कोई आपको दिक्कत नहीं होने वाली, क्योंकि Indian Navy Tradesman Mate में टैटू का कोई जिक्र भी नहीं हुआ है। तो आप टेंशन फ्री रहें, टैटू निकलवाने की आपको आवश्यकता नहीं है। तो ये सवाल काफ़ी आ रहा था बच्चों का, ये भी मैंने आपको बता दिया। कोई क्वेश्चन क्वेरी डाउट हो तो, तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो फटाफट से लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करते हैं EXAM 4U चैनल को। बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना ताकि आपको यहाँ पर जो भी अपडेट हो सभी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।